इंडियन क्रिकेटर शिवम दुबे शादी के बंधन में बन गए। उन्होंने 17 जुलाई को अपनी long time girlfriend Anjum Khan से मुंबई के एक निजी समारोह में शादी कर ली। उन्होंने अपने शादी समारोह की कुछ तस्वीरें social media पर भी शेयर की। इसके बाद से ही कुछ लोगों ने उनको ट्रोल करना शुरू कर दिया। इनमें से एक है क्रिएटली मीडिया, जो कि अपने फेक न्यूज़ और प्रोपेगेंडाज के लिए जाना जाता है। नमस्कार, मेरा नाम है जाकिर हसन और आप देख रहे हैं the logical Indian. ट्रोल करने की वजह क्या है? तो इसका सीधा सा जवाब है लव जिहाद, जो कि आजकल एक ट्रेंडिंग टॉपिक भी है। दरअसल शिवम दुबे की गर्लफ्रेंड और अब उनकी धर्मपत्नी अंजुम खान एक मुस्लिम है। खैर, ये तो हुई शिवम दुबे की बात, पर हम आज इस मुद्दे पर बात क्यों कर रहे हैं? दरअसल क्रिएटली मीडिया जो अपने फेक न्यूज़ के लिए मशहूर है, उन्होंने एक tweet करा। इसमें शिवम दुबे की शादी की तस्वीर के साथ एक कोलाज शेयर किया गया। इसमें एक मौलाना की तस्वीर है और साथ में एक tweet. tweet किसी अंसार अली के नाम पे की गई है। tweet में लिखा है कि BJP के मुख्य वोटर हैं हिंदू लड़के। सभी मुस्लिम लड़कियों से गुजारिश है कि अगले छः महीने तक हिंदू लड़कों को प्रेम जाल में फंसाओ, फिर कांग्रेस को वोट देने के लिए मनाओ, जिससे BJP हार जाएगी। इस tweet के साथ एक कैप्शन भी शेयर किया गया, जिसमें लिखा था, मौलवी ने कहा, अंजुम खान ने किया। मतलब साफ है कि क्रिएटली मीडिया के अनुसार ये एक योजना के तहत किया गया है ताकि BJP को हराया जा सके। हमने इस tweet की पड़ताल की तो हमने ये दावा गलत पाया। सबसे पहले हमने इस ट्विटर हैंडल के बारे में सर्च किया। हमने पाया कि अकाउंट अब ट्विटर पर उपलब्ध नहीं, यानी कि ये अकाउंट डिलीटेड है। हमने tweet में मेंशन मौलाना की तस्वीर को क्रॉप करके रिवर्स इमेज सर्च किया। गूगल पे सर्च करने पे हमें 2016 की राजस्थान पत्रिका की एक खबर मिली। इस आर्टिकल में इस तस्वीर में दिख रहे शख्स का नाम मौलाना शहाबुद्दीन रिजवी बताया गया है, यानी कि अंसार अली वाला दावा गलत है। हमने इस नाम को गूगल पे सर्च किया तो हमें मौलाना शहाबुद्दीन रिजवी का यूट्यूब अकाउंट भी मिला। इसमें भी हमें कहीं अंसार अली के नाम का जिक्र देखने को नहीं मिला। ऑल्ट न्यूज़, जो कि एक फैक्ट चेकिंग वेबसाइट है, उन्होंने मौलाना शहाबुद्दीन से बात की। बात के दौरान मौलाना ने बताया कि उन्होंने ऐसा कोई भी tweet नहीं किया, वो ट्विटर पे मौजूद ही नहीं है। उन्होंने इस tweet के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की भी बात की। कुल मिला के social media पे बरेली के मौलाना शहाबुद्दीन रिजवी की तस्वीर फर्जी tweet के साथ शेयर की गई ताकि शादी को कम्युनल रंग दिया जा सके।